निकेश पॉलिटी में एक बाइफिट से आप सभी का स्वागत और आज हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं डामोक्रिटिक पॉलिटिक्स क्लास 10 से चैप्टर, चैप्टर नमबर 4 पॉलिटिकल पार्टीज यह पूरा डिटेल्ट हम यहाँ पर डिसकर्शन है चैप्टर के बारे में और इसमें हम इस चैप्टर से आने वाले सारे कुश्चन्स चाहे वो वन लाइन कुश्चन्स हैं, चाहे वो शॉर्ट कुश्चन्स हैं, चाहे वो डिटेल्ट कुश्चन्स हैं हर एक question को यहाँ पर हम अच्छे से यहाँ पर उसका analyze करेंगे, उसका discussion करेंगे, आपको समझाएंगे, जिससे कि examination के अंदर आप आसानी से चैप्टर से आने वाला कोई भी सवाल उसको आसानी से आप attempt कर सके, लेकिन सबसे पहले अगर आप channel पर नए हैं तो please channel को like and subscribe करना ना जिससे कि channel से आने वाली जो notification है वो आसानी से आपको मिल सके, समय खराब ना करते हूँ इस चैप्टर से जो आता है, वो आता है political parties, कि कोई political party को क्या होता है, political party क्या होता है, राजदीतिक दल क्या होता है, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि a political party is a group of people, political party, लोगों का एक समों हो जो follow करते हैं, ideology, एक vicious प्रिकार की विचारधारा, and thus come together, और इसलिए वो क्या आते हैं, एक साथ आते हैं, to contest elections, जिससे कि वो क्या कर सके, elections में भाग ले सके, और उसके द्वारा, वो क्या करके, hold power, power में आकर, यानि कि right elections के अंदर जीत हासिल करके, वो सरकार बना सके, तो वो elections के अंदर शामिल होकर, elections में भाग लेकर, उसमें जीत कर, सरकार के रूप में अपने आपको स्थापित करना चाहते हैं, next question, three main components of political parties, political parties के तीन main component कौन कौन से होते हैं, तो दीके three component जो होंगे, तीन जो मुख्ये, जो अंग होंगे, किसी भी political party के वो होते हैं, उसके leaders, स तीन component हैं, यहाँ पर leaders, the active member और थाड यहाँ पर आता है, the follower, the follower, next, यहाँ पर जो question आता है, functions of political party, कोई political party किस तरीके के functions को write क्या करती है, execute करती है, किस तरीके के कामों को, किस तरीके के functions को किसी political party के दौरा, इस function functionate किया जाता है उसको execute किया जाता है तो देखेगा हम यहाँ पर देख सकते हैं कि the various functions कि कई तरीक है कि functions political parties किसी एक democracy के अंदर उसके द्वारा perform किया जाते हैं जिसमें पहला है parties contest elections देखेगे parties का गठनी इसलिए किया जाता है कि parties के द्वारा आप क्या करें elections के अंदर in most democracies elections are fought mainly among the candidates put by the political parties जाता जो democracies है उनमें party के जो candidates उनके बीच में ही right क्या होता है elections के अंदर जो प्रतिसपर्दा होती है उनके बीच में ही होती है इस candidates are elected in different ways यह जो candidate है यह अलग लग तरीके से क्या कर सकते हैं जी सकते हैं in US the party and the supporter choose candidate US के अंदर जो candidate है उसको party और 파टी के जो followers हैं वो मिलकर क्या करते हैं candidate को choose करते हैं जबकि हिंदो स्थान के अंदर बात कीजा है तो जो top party जो leadership होती है right party high command होता है वो leaders को क्या करता है choose करता है तो पहला parties का जो काम है वो है कि parties right क्या करती है elections के अंदर contest करती है निएक treaties के अंदर party के दोरा भागीदारी द देखेगा, elections को तब तक नहीं जीता जा सकता, जब तक कि कोई भी party, आपको कोई vote क्यों देगा, आपको तो कोई vote इसलिए तो देगा, क्योंकि उसको आपकी विर्चारधारा, आप किस तरीके की policies में believe करते हैं, जब आप लोगों को ये बताएंगे, और ये काम किसके द्वार करने की कोशिश करती है, and voters choose them on the basis of their program and policies, और voters उनको उनकी policies और programs के आदार पर क्या करते हैं, उनको चूज करते हैं, इसके बाद, थर्ट जहां पर जो आता है, वो है political parties, political parties form and run government, political parties ने election में contest किया, अपना agenda लोगों के सामने रखा, और जब लोगों ने उनको जिता दिया, त यहां पर है fourth function, those political parties lose the elections, play the role of opposition, दिखेगा, democracy के अंदर, जितना importance जो है, वो ruling party का है, उतना ही importance, right, opposition का भी होता है, तो जो party जीती, वो तो ruling party हो गई, वो सरकार चलाएगी, लिकिन जो party हारी है, इसका मतलब यह नहीं कि उनका कोई importance नहीं है, उनका भी अपना importance है, वो opposition के करती है, कैसे, right, role of opposition to the parties in power by the different views and criticize the government for its failure, right, कि जो सरकार है, जो ruling party है, वो जो भी कुछ कर रही है, सही है, तो right, ठीक है, लेकिन अगर वो कुछ गलत कर रही है, तो opposition parties का जो फर्ज है, वो यह है कि वो principal तरीके से, यानि कि एक सही तरीके से, government की गलत नीतियों की आलोचना कर और उनको सही तरीके से काम करने को, right, क्या करे, उनको, right, उनको एक तरीके से, उनको, fine, उनको, उनको मजबूर करे, एक तरीके से, कि भाई, उनको सही तरीके से क्या करना चाहिए, right, काम करना चाहिए, इसके बाद, political parties often creates public opinion regarding the issues and concerns of the society and mobilize the masses to achieve their desirable goals, देखिए, political parties का जो एक और function है, वो क्या है, कि वो public opinion तयार करने का काम करती है, public opinion तयार करने का मामला क्या है, अब इसको इस तरीके से देखिए, कि किसी हर एक देश का, चाहिए, वो कोई भी state क्यों ना हो, सबकी अपनी-पनी समस्यां होती है, challenges होते है, तो political parties का ये काम होता है, कि वो लोगों के सामन country की या nation के सामने जो चनौतिया है, वो ले कर जाए, और लोगों के बीच एक mindset तयार करे, लोगों का एक बीच एक public mandate तयार करे, जिससे की right क्या कर सके, लोग उनकी favor में आए, उस party को जिता है, और जब पार्टी जीत जाएगी, तो वो उन, वो जो challenges है, उनको दूर करने के कर सकती है, इसके बार नेस्ट है, political parties provide people access to the government machinery and welfare skills implemented by the government because for ordinary people it is easier to approach a local party leader than the government officer, तो को बहुत important बहुत एक तरीके से, मतलब जो भी है, धरातल की जो इस्तिती है, जो ground level reality है, वो यहाँ पर बताने की गोशिश की गई है, कि जो political parties हैं, इनहीं की मदद से, जो आम लोग हैं, वो right क क्या होता है, government machinery तक right क्या कर पाता है, अपनी जो पहुच है, उसको सुनिशत कर पाता है, जो ordinary लोग हैं, वो government machinery के, government के right, government के different institutions, government के different departments तक जो लोगों की जो पहुच बनती है, right, वो किसके दोरा ही बनती है, मतलब easy way जो है, वो parties की दोरा ही बनती है, party के पदादिकारियों क दोरा, पार्टी लीडर्स के दोरा, जो लोग हैं, वो government तक अपनी right क्या करक सकते हैं, बात रख सकते हैं, अपने issues raise कर सकते हैं, और दूसरा, यहाँ पर जो welfare programs और schemes दो होती हैं, right, किसी भी government की जो welfare फिर program या schemes दो होती हैं, उनको right, उनको ordinary लोगों तक, masses तक, उसके बारे में एक awareness, उसके बारे में एक information, उसके बारे में एक जागरती जो पैदा करने का जो काम होता है, वो भी political party का होता है, देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि किसी भी आम आदमी के लिए, यह आसान है कि वो क किसी एक राजनितिक व्यक्ति के संपर कर सके बजाए, किसी एक government officer के, किसी एक सरकारी कर्मिया, सरकारी अफसर तक अप्रोच करना उतना आसान नहीं है, जितना की right क्या होता है, एक political party के किसी व्यक्ति के किसा संपर करना होता है, क्योंकि वो लोगों के लिए सहज उपलब् तो यहाँपर हमने six functions देखें, जो कि कोई भी political party write करती है, नेस्ट यहाँपर देखेंगे the necessity, जो next question है, वो है necessity, necessity of political party's की, पोलिटिकल पार्टी के जर्वत क्यों होती है, देखें, वो यह था कि functions of political party's की जो लास्ट रमने देखा हो था, functions of political party की, पोलिटिकल पार्टी करती कि क्या है नेस्ट हम यहाँ पर जो देख रहे हैं वो यह है कि political party की necessity यानि कि जर्वत ही क्यों है तो देखें कि कहता है the rise of political parties is directly linked to the emergence of represented democracy कि political parties की जो importance है ना वो तब से ज़्यादा होती चली गई जब से representative democracy यानि कि प्रती निदी मूलक जो लोकतांत्रिक व्यवस्ता है आई तब से political parties की जो importance है वो क्या होती है बढ़ जाती है जैसे कि पहला they play vital role in functioning of representative government serving multiple essential functions notably they represent diverse perspective on various issues to the government enabling a broad range of voices to be heard तो सबसे पहली जो जरूरत है किसी भी representative government के अंदर political party की वो यह है कि political party बहुत सारे काम करती है जैसे कि वो right जो सरकार है उसके सामने अलग-अलग जो धाड़नाय है लोगों की जो अलग-अलग सोच है लोगों की जो अलग-अलग right जो जो उनकी अविशकतनाय है उनको right सरक कार के सामने रखने का जो कारे करती है वो कौन करती है पॉलिटिक पार्टी इसके बाद second यहां पर हम भी देख सकते हैं कि by bringing together representatives from different backgrounds parties facilitate the formation of the responsible and accountable government वो कहती है कि जो political parties है वो अलग-अलग background के लोगों को एक साथ लाकर अलग-अलग तरीके के लोगों अलग-अलग-अलग बिग सरकार जो कि सभी के हित के लिए right क्या करें काम करें यहां पर third है they function as mechanism to both support and retain, restrain the government, participating in policy making and offering justification or opposition when necessary अब देखेगा political parties एक और जरूरी काम यहां पर कर रही है वो क्या है कि वो जिरुर्व, वो government को क्या करती है support भी करती है और restrain भी करती है यानि कि अगर कोई भी government अच्छे से काम कर रही है तो वो government की उनकी कामों के लिए उन policies के लिए government को support करेंगी और अगर लगता है कि government right ठीक से चीजें नहीं कर रही है तो वो उसको right उसकी रोकथाम के लिए उनकी वो right unconstitutional उनकी right उनके functions को रोकने का भी काम कर सकती है इसी तरीके से policy making के अंदर भी political parties का एक important role हो तरीके से right political parties जरुवत के समय right सही चीजों के लिए जो सरकार है उसको समर्थन और गलत चीजों के लिए right अगर लगता है कि सरकार की किसी निती का right उसको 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 अपोस करना है तो उस समय वो अपोस करने का भी काम करती है तो इस तरीके से नसरी हो political parties में थ्री हमारे प नेस्ट यहां पर आगे बरते हैं how many parties should be have बड़ा ही देखिए बड़ा ही simple सा question है लेकिन है बड़ा important कि कितनी तरीके की how many parties should be have हमें कितनी parties होना चाहिए तो देखिएगा किसी भी inner democracy citizens have the freedom to form political parties democracy में लोगों को आजादी होती है कि वो कितनी भी political parties बना सकते हैं और currently more than 750 parties are registered with the election commission of India और अभी हाल में जो भारत के अंदर election commission of India के अंदर जो political parties का registration है वो 750 है यह पुरानी books में है इस समय जो यह data है it is about more than 2000 यह 2000 से भी जादा है तो किसी भी democracy के अंदर कोई political party कितनी political party हो कितनी भी हो सकती है यह एक general right एक तरीके का phenomenon है अगर हम हिंदुस्तान के बात करें तो अभी 2000 plus right क्या है political parties registered है इसको आप national या state मत मान लिजेगा वो अलग है national parties cable 7 है state parties अलग है देकिन यहाँ पर registered political parties की बात हो रही है कि registered political parties कितनी है तो देखेगा हम यहाँ पर जो political parties का जो find जो एक pattern है दुनिया भर के अंदर उसको यहाँ पर समसने की कोशिश करते हैं कि कितनी तरीके की political parties हो सकती है तो सबसे पहला यह है वो कहता है कि in some countries अब one party system की बहुत से देश हैं जहाँ पर किवल one party system पाया जाता है जहाँ पर किवल एक ही party होती है और वो ही government को control or govern करती है जैसे कि ऐसा कौँसा देश है चाइना चाइना एक ऐसा देश है अब सिंगल party system हमें देखने को मिलता है जब कि कुछ ऐसे भी देश हो सकते हैं जहाँ पर two party system होता है इसका मतब क्या है कि वहाँ पर हर election के अंदर two parties की genuine right possibility होती है कि उनमें से कोई एक ही right क्या होगे elections के अंदर जीत का सरकार बनाएगा ऐसे कौँसे देश है इनमें सबसे important जो नाम जाता है वो United States of America two party system को follow करता है यहाँ पर अगर हम बात करें अपने देश की हिंदुस्तान की तो हिंदुस्तान multi party system को follow करता है यहाँ पर कई सारी right क्या होती है parties होती है और वो सारी parties elections के अंदर power को लेकर compete करती है यह एक ऐसा देश है जहाँ पर की भारते कैसा देश है यहाँ पर दो से ज़्यादा parties की संबाबना होती है कि वो क्या कर सकती है सरकार में आ सकती है तो इस तरीके से आपने देखा कि तीन तरीके के pattern आपको democracy में देखने को मिलते है one party, two party और multi party system हिंदुस्तान में कौन सा है multi party two party का example क्या है USA से single party का example क्या है China इसके बार next अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर हम देखते हैं note यहाँ पर जो लगाया हुगा है उसमें बताया गया है कि when in multi party system different parties came together for the purpose of contested elections and gaining power it is referred to as an alliance on front कि जब किसी देश के अंदर कि जब किसी state में right 2 या 2 से party 2 या 2 से अधिक parties किसी भी देश के अंदर जब 2 या 2 से अधिक party साथ में आकर right क्या करती है सरकार बनाती है तो उसको alliance या front कहा जाता है क्या कहा जाता है 2 या 2 से अगर किसी एक party के पास right जो required seats है वो required seats नहीं है तो 2 या 2 से ज़्यादा जो parties है वो एक साथ आ रही है और फिर the right क्या कर रही है सरकार बना रही है तो उस सरकार को उस तरीके की बनी सरकार को alliance है front कहते है next यहाँ पर हमारा question है national parties national parties क्या है there are some countries country wise parties right हमारे यहाँ कुछ ऐसी parties है जिनकी existence right क्या है country wide यानि की पूरे देश में है right और इस तरीके की parties को हम national parties कहते है तेक है यह वो parties होती है जिनकी की यूनिट्स होती है जिनकी शाखाय जो होती है वो हर जगे देश में देश की हर कौने में हमें देखने को मिल जाती है यहाँ पर एक note दिया हुआ है every party in the country has to register हर political party को right क्या करना होता है election commission of India के अंदर क्या होना अपना registration करवाना पड़ता है और election commission सभी parties को right क्या करता है equal मानता है it offers some special facilities लेकिन जो बड़ी parties होती है जो established parties होती है जो national ये state liberal parties होती है election commission कुछ विशेश तो विधाय भी दे सकता है ठीक है यहाँ पर यहाँ पर next हमारा जो question है criteria for political parties तो देखेगा सबसे पहले state party के लिए criteria हम देख सकते है ठीक है कि किसी भी party को किसी भी political party को भारत के अंदर state party का जो अगर दर्जा दिया जाएगा तो कैसे दिया जाएगा तो देखेगा अब party debt secure 86% of the total votes in election to the legislative assembly of a state and wins at least two seats in the recognized and wins at least two seats is recognized as state party वो क्या कह रहा है कि कोई party अगर उसको elections के अंदर legislative elections के अंदर legislative elections के अंदर state legislative elections के अंदर अगर उसको कुल पड़े हुए बोटों का कितना percent कितने percent valid vote मिल जाए 6% valid vote मिल जाए और MP के अगर उसके पास MP के लिए कितनी seats हो लोगसभा में उसके कितनी seats हो two seats हो तो उस political party को state party का दर्जा दिया जा सकता है दो चीज़ें यहाँ पर है last year assembly के अंदर 6% valid vote और लोगसभा के अंदर two MPs अकर उसके पास है तो किसी party को state party का दर्जा दिया जा सकता है जबकि अगर अगर national party की बात करें तो आप party debt secure 86 party of total votes in लोगसभा is recognized वैसे इसमें और भी right कुछ conditions हो सकती है लेकिन आभी हम cable 10th standard के इसाब से बात कर रहे हैं आपर national party एक party जिसको कि लोगसभा elections के अंदर कितना कम से कम 6% right उसको क्या हो जाए vote मिल जाए उसके साथ उसके पास कुछ seats भी होनी चाहिए right लोगसभा के अंदर right minimum 4 होती है तो उसे हम national party का बाते हैं जनर्स्ट यहां पर question आता है कि 2019 के recording 2019 बHरत के अंदर कितनी recognized national parties है तो दीखिविगा वो कहता है कि 2019 के recording भारत के अंदर seven right recognized national parties हमें देखने को मिलती है कितनी मिलती है 2019 के recording हमें seven recognized national parties देखने को मिलती है जिसमें सबसे पहले और सबसे पुराने political party जो है वो है इंडिया नेशनल कॉंग्रेस यानि की आई एन सी ठीक है इसको Congress Party के नाम से जान जाता है भारत की सबसे पुराने political party है इसका establishment 1885 के अंदर होता है अभी तक इसमें कई सारे विवाजन हो सकते हैं शुरुबात में इस party को जेल नहरू के द्व आजादी से लेकर 1977 तक continuous इसके द्वारा रूल किया गया और बाद में 1980 से 1989 तक इसके द्वारा रूल किया गया 1989 के बाद भारत के अंदर coalition governments का right के आ जाता है समय आ जाता है और यही कारण था कि ओस समय को चलाइस हमें देखने को मिलते हैं लेकिन बाद में 21 शताबदी में 2004 से लेके 2014 तक भी हमें इस party का complete एक dominance right central government के में देखने को मिलता है तो सबसे पुनानी political party जो national party है हमारे हैं वह है इंडिया national congress इसके बाद जो second right जो right जो political party यहाँ पर है वो है भारती जन्ता party second in terms of right second in terms of right जो congress के बाद position के बारे में बात करें लेकिन आज के समय जब हम 2024 में ये वीडियो बना रहे हैं तो हम यह देख सकते हैं कि आज के समय में भारत की सबसे आताकतवर अगर कोई political party है right च कौन सी ही भारती जन्ता party इस party का establishment 1980 में होता है और इस party के जो roots है यानि कि इसका जो past है वो हमें भारती जन्संग right के रूप में देखने को मिल सकता है ठीक है यह भारती जन्संग जिसको कि शाम परसाद मुखर जी के द्वारा right 1951 में क्या किया गया था खड़ा किया गया थ इस party का जो main agenda है राइट वो इस party का जो main agenda है वो है ancient culture and values रिस्तोरेशन फाइन कल्चर राइट यह भारत की जो pride है भारत का जो culture है भारत का जो बहारत की जो values है राइट भारत की जो integrity राइट? national integrity and sovereignty है उसके अंदर इसके ये क्या करती है विश्वास कलती है cultural nationalism यानि कि हिंदुत वूई इसके इजेंडे का मुख्य बिंदू है right elements in this conception Indian nationalhood and politics इस तरीके से ये राष्टवादी राष्टवादी राजनीती को right क्या करती है तरीके से इसके अंदर प्रमुकता दी जाती है तो ये हमारी हुई second national party right अगर यहाँ पर देखा जाए इस party के बारे में इस expansion के बारे में तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि शुरबात में ये जो भारती जिन्ता party थी ये cable ये इस cable भारत के उत्तरी और पच्छिम इलाकों तक right और उसमें भी जो urban areas जो थे right शेरी छेतर थे वहाँ तक right ये क्या थी cable वहाँ तक ही इसका expansion था लेकिन बाद में ये धीरे धीरे right सबसे पहले जो प्राइम इस पर्टिकल party से वो अटल विहरी बास पही थे और दीरे धीरे ये पूरे भारत वर्ष में right के party क्या होती चली आती है फैलती चली जाती है 2014 से भारत के अंदर ये ही political party का right क्या किया जा रहा है central के अंदर ये ही political party भारत को rule कर रही है national political party यहां आती है बहुजन समाजबादी party इस party का formation यानि के establishment होता है 1984 में काशिरांजी के द्वारा जिनको लग जिनके द्वारा right कही ना कहीं जो weaker sections थे weaker sections थे जिनको की उनके द्वारा बहुजन समाज कहा गया उनके अपलिफ्मेंट के लिए उनके बैटरमेंट के लिए उनके डवलपेंट के लिए उनके द्वारा इस political party का स्थिकारों की रक्षा करने के लिए उनके द्वारा इस political party का establishment किया गया जिसमें basically right उनके जो targeted sections थे वो थे धलित, आदिवासी, OBC और right जो releases minorities थी वो इस political party के right main right vote bank के रूप में हम इसको देख सकते हैं right शुरुबात इस political party की होती है उत्रप्रदेश के अंदर लेकिन बाद में ये आसपास के छेतरों के अंदर जैसे especially मदरप्रदेश, 36 गण उत्राखंड, दिल्ली, पंजाब right जैसे जो reasons हैं उसमें भी इनकी presence धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है आज के समय में ये national political party है यहाँ पर गौर देने वारी बात ये है कि चार बार बहुजन समाजवाजी party यानि कि BSP के दोरा चार बार उत्रप्रदेश विधान सभा का जो election है यानि कि चार बार BSP के दोरा अपना CM right उत्रप्रदेश जो की भारत का सबसे बड़ा right अगर बात की जाए राइट legislative assembly की या उसकी संख्या की right number of members की तो सबसे बड़े स्टेट के अंदर BSP के दोरा चार बार अपनी सरकार बनाई गई है यहाँ पर nest अगर बात की जाए तो यह fourth national party यहाँ पर आती है Communist Party of India Marxist इस political party की स्तापना 1964 में Communist Party of India की split यह divideration के बाद होती है यह party Marxism और Leninism में right क्या करती है बली करती है और इस party का जो vicious रूप से जो इसका support है वो right socialism, secularism, democracy के उपर है और यह imperialism यानि की अधिनायक वाद और communism को right यह क्या करती है उसका वरोथ करती है It accepts democratic elections as a useful and helpful means for securing the objectives of यह party मानती है कि elections हो है वो भारत के अंदर अपने सामजिक आर्थिक जो न्यायके जो आपके उदेशे हैं उनको पूरा करने का एक महत्मूर साधन है यह political party यह political party इसका एक strong right support system है West Bengal, Kerala और तरपरा जैसे राज्यों के अंदर इस party के अच्छी खासी existence हमें देखने को मिलती है 12-14 के elections के अंदर इस political party को 3% vote और 9 seatे लोगसभा के अंदर प्राप्थ हुई थी यहाँ पर next political party next national political party की बात करें तो यह आती है आम आदमी party आप सभी इससे अच्छे से वाकिफ होंगे आम आदमी party अर्विंद केजरिवाल जी उनका India against corruption का movement और उसके बाद उसके आम आदमी party का establishment आम आदमी party भी भारत की एक national party है इसका establishment नवंबर 2012 में अर्विंद केजरिवाल के द्वारा किया जाता है फॉरेंगे 2011 इस party का जो big ground है वो कहीना कहीं आप 2011 में भारत में चलने वाले इंडिया anti-corruption movement में आप देख सकते हो प्रेजेटली जो आम आदमी party है पंजाब और दिल्ली के अंदर अपनी सरकारें इसकी देखी आम आदमी की party की जो सरकार हैं वो आप दिल्ली और पंजाब के अंदर आप इनको देख सकते हो यहाँ पर छटी national party का जो नाम है जो national party का जो नाम है वो है आपकी national people's party यह भी भारत के एक national level की right क्या है पॉलिटिकल पार्टी है इस पॉलिटिकल पार्टी का जो मुस्टरी जो existence है वो मिधालया में आपको देखने को मिलता है इस party का foundation रखा गया PA संगमा के द्वारा NCP की स्थापना जो है और 2012 के अंदर यह NCP से अलग होकर यह political party existence के अंदर आती है इस political party को national party का जो जो status है वो 7th of June 2019 के अंदर इसको देखने को मिलता है और North East की पहले political party है जिसको की national political party का क्या दिया गया है खिताब दिया गया है तो इस तरीके से यह हमारी 6 political parties रही जिनको की national political parties की रूपे जाना जाता है सबसे पहले हमने इंडिया national congress की बात की उसकी बात हमने बात की बीजेपी की देन हमने बीएसपी की बात की देन हमने communist party of India Marxist की बात की देन हमने बात की आमाधी party और 6 हमारी जो नमबर पर जो party है वह है national people's national people's party इसकी बाद nest यहाँ पर हम चलते हैं state parties की तरफ state parties की तरफ तो यहाँ देख सकते हैं कि the election commission has classified some of the major parties of the country as state parties election commission of India की द्वारा बहाद की कुछ महत्पूर parties की state parties का क्या दिया गया है दर्जा दिया गया है these are also referred as the reason parties state parties का दूसरा नाम जो है वो reason parties भी हो सकता है यहाँ पर कुछ examples आपके सामने दिया हुए हैं जैसे बीजू जन्तादल, DMK, AIDMK, Mizo National Front यह सारे राइट, regional level या state political parties हैं आगे चलते हुए यहाँ पर हम देखेंगे challenges to next question कि क्या political parties के सामने भी कुछ challenges होते हैं तो यकीनद, political parties के सामने भी आज के समय में जो हम political parties को देखते हैं present scenario में, present political scenario में तो हमें political parties के सामने कई तरीके की right problems हमें देखने को यहाँ पर मिलती हैं जिसमें से पहली है, जिसमें की सबसे पहले जो problem है यहाँ पर वो है lack of internal democracy जिसमें से पहले जो problem हमें देखने को मिलती है political parties के साथ में वो है lack of internal democracy का मतलब क्या है इसका मतलब political parties के आंदर आंतिक लोकतंत्र को एक समस्या देखने को मिलती है जैसे कि इसको कैसे समझें इसको हम देख सकते हैं कि जैसे parties जो है वो membership, registers, organizational meetings इस सारी चीज़ों को लेकर इनके अंदर कोई internal elections जो हैं वो regularly यहाँ पर देखने को नहीं मिलते इसको मिलती है यह सारे जो functions जो political parties का एक important part है लेकिन यह सारी जो चीज़ें है इसके अंदर political parties के अंदर एक transparency की कही ना कहीं हमें एक कमी देखने को मिलती है next हमें यहाँ पर देखें तो हमें यहाँ पर समझ में आता है next हमें यहाँ पर समझ में आता है कि most political parties do not practice open and transparent parent procedure for their functioning so there was very few ways for ordinary worker to rise to the top of a party sometimes top positions are only controlled by members of one family तो यहाँ पर कहीं आता है family hierarchy कि एक कहीं ना कहीं problem देखने को मिलती है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि जो आम कार करता है किसी भी political party में जो आम कार करता है उसके बिना political party कभी run भी नहीं कर सकती लेकिन दिक्कत यह है कि किसी भी political party के अंदर जो functions हैं वो बिना transparency के किये जाते हैं और जो नेने हैं वो किवल किसी एक परिवार या एक group के द्वारा लिये जाते हैं तो उस condition के अंदर जो आम कार कार करता है वो अपने आपको ठगा सा महसूस करता है और उसकी political party के अंदर उसकी आगे बढ़ने की जो संभावना है वो हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है थर्ड यहाँ पर जो political parties को लेकर समस्या है वो है money and muscle power और जनरली देखा गया है कि political parties अपने ticket distribution के समय उन्हें राइट जबकि इस सीस का विशेश उसे ध्यान रखना चाहिए कि जिस candidate को वो ticket दे रहे हैं और उसकी जो चवी है वो पूरी तरीके से राइट सच होनी चाहिए लेकिन फिर भी कभी कभी cable seats जीतने के लिए जास याना seats लाने के चकर में political parties जो money power वाले जो लोग है उनको राइट क्या करती है political parties के दार उनको ticket दिया जाता है और इस स्थिति के अंदर कहीं ना कहीं एक तरीके की अव्यवस्था की स्थिति हमें राइट क्या देखने को मिलती है law and order जैसी चीजों को एक खत्रा हम इसके अंतरगत देख सकते हैं क्योंकि वो लोग जिनकों की लोग का representation करना है अगर वो ही अगर खराब चबी के लोग या खराब वक्तित्व के लोग होंगे तो फिर आम जनता का जो प्रतिनिर्फ है उसके उपर एक सवाल या निशान यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर फूर्थ जो चैलेंज है political parties के रूप में तो वो है हाँ पर people do not find parties to be meaningful choice for their vote लोगों के पास political parties के रूप में कोई meaningful choice नहीं होती है अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि वही लोग है जो leaders है या leadership जो है वो वही है वही है और वही जो लोग है जो आज A party में है कल वो B party में होंगे दूसरा यहाँ पर problem जो होती है वो यह होती है कि कही ना कहीं जो party की जो policies है या party का जो agenda होता है उसमें भी कोई खास different parties के बीच में उसमें भी कोई खास अंतर नहीं होता तो यह भी एक बड़ी समस्या है यहाँ पर देखने को मिलती है तो हमने देखा चार तरीके की यहाँ पर problem है political parties को लेकर पहली चीज हमने देखा कि कही ना कहीं internal democracy की एक कमी है second हमने यहाँ पर बात की transparency को लेकर right एक problem हमने देखा third हमने देखा use of muscle and money power number four हमने देखा कि political parties के अंदर कही ना कहीं आम लोग meaningful choice की एक तरीके की absence को right face करते हैं यहाँ पर next question है कि political parties how can how can parties can be reformed जो parties है वो किस तरीके से reform किया जा सकता है तो देखेगा है यहाँ पर कुछ steps दिये गए हैं कुछ actions दिये गए हैं जिसके तुरू political parties के अंदर reforms लाने की questions है किये गई अंडर 52nd constitutional amendment 1985 defection is prohibited in India defection का मतलब दल बदल 1985 के 1985 का जो constitutional amendment 1985 में जो 52nd constitutional amendment हुआ उसमें defection को पुई तरीके से क्या कर दिया प्रोहिविट कर दिया अगर कोई व्यक्ती तरीके का का काम करता है और यह सही बाया जाता है तो उसकी जो membership है उसको राइट क्या किया जाएगा शस्पेंट कर दिया जाएगा नेस यहाँ पर जो है वो है the Supreme Court of India India passed in order to reduce the influence of money and muscle power in politics Supreme Court of India का माने नहीं है सर्व उस निया लेकर नहीं है कि भाई जो money and muscle power जो है उसका जो प्रभाव है politics के अंदर कम से कम किया जाना चाहिए और इसी लिए हर candidate को जो election के अंदर खड़ा होता है उसके लिए ज़रूरी है कि वो इस बावत एक अपना affidavit करार नामा right क्या तरह सामने रखे लोगों के सामने रखे कि जिससे की पता चले लोगों के पास कि उसके पास कितना धन है उस धन के सोर्सिस क्या रहें क्या उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है और तब जाकर लोगों के पास एक क्लियर चॉइस होगी कि वो किस करीकी कि व्यक्ति को अपने रिप्रेजेंटिटिव के रूप में देखना चाहते हैं यहां पर निस्ट जो थर्ड यहां पर जो एक्षें हैं यहां पर हम देख रहे हैं वो है जो इलक्शन कमीशल इंडिया है उसका आदेश है कि पॉलिटिकल पार्टिज अपने ट्रांसप्रेजन सी और इंटरन डेमक्राइसी को इंशाओर करने के लिए political parties regular अपने elections करवाए और अपने income tax returns रइट क्या करे प्रापर तरीके से उनको file उनके द्वारा किया जाना चाहिए beside these many suggestions इनके अलाबा भी बहुत सारे suggestions हो सकती है जो कि political parties के reforms के लिए काफी important हो सकती है जैसे कि सबसे पहले सबसे वहले यहाँ पर हम देखें तो our law should be made for regulate the internal affairs of political parties political parties के आंतरिक मामलों को regulate करने के लिए कानू बनाया जाना चाहिए it should be made mandatory for parties to give minimum number of tickets about one third to the women candidates to ensure minimum quota for women in the decision making bodies of the parties ये भी निश्यत किया जाना चाहिए कि parties के जालों जो ticket parties आए उनमें कम से कम एक दियाई seat जो है वो महिलाओं को दी जाए और decision making में उनकी महत्मूर भूमी का होनी चाहिए there should be state funding reflections या पर तीसी चीज़ जो है misses of money या money power का money power का इस्तमाल जो elections के अंदर तरह तरह के से किया जाता है उसके लिए एक विचार ये भी है कि राजे के दौरा जो elections के अंदर जो खर्चे होते है उसका जो पूरा खर्चा है वो राजे के दौरा यानि कि state के दौरा right उठाया जाना चाहिए the government should give parties money government को parties के लिए पैसा दिया जाना चाहिए जिससे कि right to support their election expenses जिससे कि वो अपने elections में होने वाले खर्चों की पूर्थी कर सके और गलत तरीकों से वो अपने आपको बचा सके तो ये भी right कुछ क्या हो सकते है general measures हो सकते है जिससे कि political parties के अंदर reforms लाने की कुशिश की जा सकती है two different ways of reforms in political parties यहाँ पर लोग भी अपनी तरफ से भी right लोग क्या कर सकते है कुछ initiate कर सकते है जैसे कि people can put pressure on political parties जो लोग है वो हमेशा political parties के उपर एक दवाय बनाया रखें this can be done through petition, publicity and agitations ये आपकी petitions, याचिकाओ, publicity or agitation, व्रोग प्रशनों की रूप में हो सकता है जिसे political parties को हमेशा ध्यान है कि लोग जाग रुख हैं और वो किसी भी तरीके की गलत activity को करने से अपने आपको बचाएं political parties can improve if people who want to change can join political parties because political change is possible only when eligible people will join the politics यहाँ पर दूसरा जो तरीका हो सकता हो यह है कि politics को या political parties को criticize करने से काम नहीं चलेगा वो लोग जो बिलकुल clear means के हैं वो लोग जो country के लिए state के लिए कुछ करना चाहते हैं और लोगों को politics के अंदर आगे बढ़कर उसमें participate करना चाहिए तो यह था हमारा पूरा chapter political parties chapter 4 democratic politics से hope आपको समझ में आया होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सेनल को like और subscribe जरूर कर लीजिए जिससे की यह चैनल से आने वाली notification आप तक सबसे पहले पहुस सके आज के लिए इतना ही thank you very much have a good day जैने जैवार धन्यवाद